गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ग्रामर का जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है हमारा नरेशन। और जो आने वाली हमारी बोर्ड की परीक्षाएँ हैं, जो एग्ज़ाम हैं, उनमें टेंथ और ट्वेल्थ में ये टॉपिक आया हुआ है। हम आज इसकी डिटेल से एक्सरसाइज प्रैक्टिस करेंगे। चलिए, और ये जो टॉपिक है ये हर एक कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोई ऐसा कंपटीशन नहीं होता है जिसमें इससे क्वेश्चन न पूछे जाते हों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। जो फर्स्ट है आपका, Rama says Mohan is ill. इसमें गिवन फोर ऑप्शन है, Rama says Mohan is ill. First option है Rama ask that so Mohan is ill. ये हमारा देखो यहाँ पे सेज है और ये हमारा जो सेंटेंस है वो हमारा एसर्टिव सेंटेंस है। एसर्टिव सेंटेंस में जो सेज है वो सेज ही रहता है। यहाँ पे जो आस्क है वो नहीं आएगा। टेल्स, टेल्स भी नहीं आएगा। टेल्स तब आता है अगर सेज के बाद टू हो, मीन्स ऑब्जेक्ट गिवन हो। जब हम सेज को टेल्स में चेंज करेंगे तो हमारा बच गया ये Rama says that Mohan is ill. तो हमारा जो थर्ड आंसर है ये राइट है। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि यदि हमारी रिपोर्टेड वर्ब प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस में है तो अंदर का टेंस नहीं बदलता है। सेकंड है आपका ही सेड इन्वर्टेड कोमा शुरू आई एम अनवेल। अब देखिए सेड है, सेड के बाद अगर आपका ऑब्जेक्ट आया हुआ है और आपका एसर्टिव सेंटेंस है तो सेड टू आपका टोल्ड में कन्वर्ट होगा, लेकिन यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट नहीं है तो टोल्ड में नहीं जाएगा। ये आपका ऑप्शन रॉन्ग है। सेड है और रिपोर्टेड वर्ब का जो टेंस है वो हमें कभी नहीं बदलता है, ये टेल्स वाला भी रॉन्ग है। और आरवी को आरएस से जोड़ने के लिए एसर्टिव सेंटेंस में हम दैट यूज करते हैं। जो आपका आई है वो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, आई का ही हो जाएगा, is am are change into was were हो जाएंगे। तो इट मीन्स आपका जो सेकंड जो ऑप्शन है वो राइट है।
थर्ड है I shall say again you stole Hari's book. I shall say again, मैं दोबारा कहूँगा कि you stole Hari's book, आपने हरी की पुस्तक चुराई है। तो I said again, देखो यहाँ पे से है, मैंने आपको बताया था रिपोर्टेड वर्ब का जो टेंस है वो कभी आपका नहीं बदलता है। तो यहाँ पे सैड आया हुआ है, ये रॉन्ग है। यहाँ पे आई के साथ ऊपर सेल आया हुआ है, ये भी आपका रॉन्ग है क्योंकि हमें सेल ही यूज करना। I shall say again that, ये हमारी रिपोर्टेड जो स्पीच है वो हमारी एसर्टिव में है। एसर्टिव को आरवी से कनेक्ट करने के लिए हम that use करते हैं। यू आपका ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जाएगा, ऑब्जेक्ट इसके अंदर है नहीं, हमने यू को यू मान लिया है। स्टोल, जब आपकी रिपोर्टेड वर्ब प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस में है तो हमेशा याद रखना कि जो आर एस का मीन्स रिपोर्टेड स्पीच का वो टेंस कभी नहीं बदलता है। तो यहाँ पे स्टोल है, ये स्टोल ही रहेगा, यहाँ पे हेड स्टोल नहीं करना है क्योंकि हमारी जो रिपोर्टेड वर्ब है वो फ्यूचर टेंस में है, वो अंदर का टेंस नहीं बदलेगा। तो यहाँ पे आपका स्टोल का स्टोल रहेगा। हमारा जो सी जो गिवन आंसर है ये हमारा राइट है। Fourth is that the captain said alas our foes are too strong. Captain ने कहा कि हमारे जो दुश्मन है वो बहुत ही ताकतवर है, बहुत ही बड़े दुख की बात है कि हमारे जो ताक-, दुश्मन है वो बहुत ही ताकतवर है। अब देखिए ये आपका एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो सेड टू है वो exclaimed with joy, exclaimed with sorrow, exclaimed with surprise, wonder, इनमें आपका कन्वर्ट हो जाता है। आरवी को आर एस से जोड़ने के लिए हम दैट का यूज करते हैं। और जो अलास है वो दुख को व्यक्त करता है। ये हमारा कौन सा है, ए, इसको हम बोलेंगे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। एक्सक्लेमेटरी में हमारी ये पहचान होती है, ये ऐसे सेंटेंस होते हैं जो कोई स्ट्रॉन्ग फीलिंग, जॉय की, सोरो की, सरप्राइज की, वंडर की फीलिंग हमें बताते हैं। यहाँ पे टोल्ड रॉन्ग है, यहाँ पे भी टोल्ड रॉन्ग है, क्योंकि मैंने बताया था कि इन एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में सेड टू जो होता है कन्वर्टेड टू एक्सक्लेम्ड विद। अब खुशी की बात है तो एक्सक्लेम्ड विद सोरो, जॉय, दुख की बात है एक्सक्लेम्ड विद सोरो। तो यहाँ पे लास्ट दुख की बात है तो हमारा right three sentence is right है। The captain exclaimed with sorrow that there, यहाँ पे our change into captain, captain आपका सिंगुलर है, यहाँ पे प्लूरल है तो हम इसको दे मानेंगे, और दे को का पॉजिटिव क्या होता है देयर, तो यहाँ पे आपका देयर आएगा। Foes, foes are change into were, आपका ये आ जाएगा राइट आंसर।
नेक्स्ट है फिफ्थ जो है आपका, he said I shall go as soon as possible. उसने कहा कि जितना जल्दी हो मैं जाऊंगा। तो यहाँ पे सेड है आपका कौन सा सेंटेंस है ये, ये आपका एसर्टिव सेंटेंस है। एसर्टिव सेंटेंस में said to change into told, otherwise said said में ही रहता है। अब he said that, पहला देखना दैट यहाँ तक तो ठीक है, I change into he, he का वुड, वुड के बाद फर्स्ट फॉर्म, ये आगे चलते हैं। He said that he would go as soon as it was possible, he said he would go as soon as it was possible. अब देखो it was का तो ये इसमें हमारा it was दिया हुआ नहीं है, तो हमारा जो फर्स्ट है वही राइट आपका आंसर है। Six is that he said, उसने कहा by God I am speaking the truth, उसने कहा कि मैं भगवान की कसम खाता हूँ कि मैं सच बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे वो कसम उठाता है, उसके लिए आपको पास्ट टेंस यूज करना पड़ेगा। ही सोर्ड बाय गॉड, उसने भगवान की कसम खाई, एंड सेड और कहा, that third person no change, is am are change into was were, speaking the truth. आपका सी आपका जो राइट आंसर होगा, क्योंकि is am are change into was were, यहाँ पे एम है wrong, is am are change into was were, यहाँ पे आपका इज है रॉन्ग, तो यहाँ पे is am, is am are change into was were आपका थर्ड आंसर राइट है। सेवन्थ है the teacher said Mrs Indira Gandhi died in 1984। अब वही आपका इम्पेर आपका एसर्टिव सेंटेंस है, एसर्टिव सेंटेंस में सेड सेड ही रहेगा, टोल्ड तब होता है जब हमारा इसके बाद ऑब्जेक्ट हो। ये हमारा ऑप्शन तो रॉन्ग हो चुका है। और मैंने आपको बताया था कि यदि हमारी आर एस रिपोर्टेड स्पीच में कोई पास्ट की इंसिडेंट है, पास्ट की इंसिडेंट दी गई है, पास्ट की कोई हैपनिंग दी गई है और वो राइट है, और पास्ट की कोई हैबिट है, प्रेजेंट की हैबिट है, साइंटिफिक फैक्ट है, जनरल ट्रूथ है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो आर वी आर एस का जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका टेंस हम नहीं बदलते हैं। तो यहाँ पे the teacher said that miss Mrs Indira Gandhi died in 1984। अब देखो टेल्स नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे पास्ट है, तो हमका हमारा जो बी है the teacher said that Mrs Indira Gandhi died in 1984, ये राइट है।
एट है, he said she has been reading for two hours. He said उसने कहा she has been reading for two hours. अब देखिए वही है आपका एसर्टिव सेंटेंस है, सेड का सेड ही रहेगा क्योंकि सेड टू होता तो आपका टोल्ड में कन्वर्ट होता, तो यहाँ पे दो, दोनों आपके रॉन्ग आंसर टोल्ड आया हुआ है। अब आपका सी आंसर है said that, third person no change, has have change into had been, ये आपका थर्ड आंसर है, राइट है। नेक्स्ट है he said inverted comma शुरू गॉड is one. He said उसने कहा गॉड is one. अब देखिए सेड, अब टेल्स नहीं आएगा, टोल्ड नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि टू तो है ही नहीं। तो he said that God is one, तो यहाँ पे आपकी जो सच्चाई है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, भगवान एक है, पूरा ब्रह्मांड इसको मानता है, तो यहाँ का इज का वोज नहीं होगा, आपका ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है he said my sister was doing her work. अब he said, अब ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है तो टोल्ड ये रॉन्ग हो गया। तो he said that my change into he, he का हिज, क्योंकि माई कौन सा पर्सन है, फर्स्ट, फर्स्ट किसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है ही, ही का हमारा यहाँ पे हिज हो जाएगा। Was were change into had been, हमारा ये राइट आंसर हो जाएगा। इलेवेंथ है he said Sheila will have been working till morning. He said Sheila will have been working till morning. अब सेड है, टोल्ड को आप ड्रॉप कर दीजिए यहाँ से। अब he said that, that इसमें जोड़ने के लिए आएगा, इसमें दैट है नहीं, तो it means Sheila third person no change, will का वुड और हैव बीन टिल मॉर्निंग आपका बी राइट आंसर है। ट्वेल्थ है जो आपका Viresh said I must reach the office before time, before time as the director is to visit the factory. अब देखिए वीरेश ने कहा, अब सेड है, टोल्ड का तो रॉन्ग है इसके अंदर ऑप्शन गिवन। सेड कहा कि I had to, क्योंकि मस्ट का जो पास्ट होता है must change into had to, had to, तो I change into Viresh, Viresh को हम ही कहेंगे he had to reach the office before as the director, और is M R change into आपका वोजवर हो जाएगा, तो वोज, तो हम आपका ये ए राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, he exclaimed sadly that he has undone, undone. He exclaimed sadly. अब आपको Indirect से Direct बनाना है। एक्सक्लेम किसमें बताया था मैंने, आपका जो एक्सक्लेमेशन सेंटेंस होता है उसमें आप एक्सक्लेम का यूज करते हो। यहाँ पे इसमें आपको लास, सोरो, जॉय, how ये ज़रूर आपको मिलेंगे। ये आपका सिंपल है, ये आपका सिंपल है, तो राइट आंसर आपका थर्ड हो जाएगा। 14, convert the direct speech to indirect में आपको करना। She said thank you, she said thank you. अब देखिए यहाँ पे इस सेड को यहाँ लेके इसकी सेकंड फॉर्म बना दीजिए, सी थैंक्ड यू हो जाएगा। You change into, क्योंकि हम उसको नहीं कहा, हम इसको मानेंगे, हम इसको ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम मी मानेंगे, तो you change into object, object me, तो it means she thanked me, ये आपका राइट आंसर होगा। 15 है, what is the other name of indirect speech. जो Indirect स्पीच होती है उसका दूसरा नाम क्या होता है, उसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहेंगे। क्या कहेंगे? Reported speech. जो 16 है अब आपका, माई कजन सेड, मेरे कजन ने कहा, my roommate snored throughout the night, पूरी रात खराटे लेता है। तो माई कजन टोल्ड मी, इसमें ऑब्जेक्ट तो है नहीं, फेल्ट महसूस किया, मे, मे यहाँ पे आया हुआ है, मे का कोई मतलब ही नहीं है। तो my cousin said that her roommate snored कौन सी फॉर्म है? सेकंड। सेकंड किसमें कन्वर्ट होती है? हेड वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट होती है, तो आपका बी राइट आंसर है। Shiv said to her may you succeed. अब she wished her succeed, no. अब ये आपका ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ऑप्टेटिव में हम सेड टू को प्रेड विश्ड में कन्वर्ट कर देते हैं और मे का माइट कर देते हैं, क्योंकि ये ऐसे सेंटेंस होते हैं जो कोई ब्लेस, विश, प्रे, क्रश इत्यादि के फीलिंग हमें बताते हैं। तो यहाँ पे सी टोल्ड हर, टोल्ड नहीं आएगा, सेड टू विश्ड या प्रेड में कन्वर्ट होता, आपका ये राइट आंसर हो जाएगा।
नहीं, यहाँ पे आपका मे का माइट होगा, यहाँ पे आपको माइट करना पड़ेगा क्योंकि मे चेंज इनटू माइट आपका थर्ड आंसर होगा। एटीन से जो आपका Mrs Sharma said I know what it is to be depressed, वही आपका एसर्टिव सेंटेंस है, वो किसमें हो जाएगा, सैड में कन्वर्ट होगा, टोल्ड तो हो नहीं सकता है, ये रॉन्ग है, नोज का रॉन्ग है, तो said that I Mrs Sharma, Mrs Sharma को हम क्या कहेंगे, सी, नो वर्ब की first form change into second, what it is change into was, तो हमारा राइट आंसर है बी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है Radha said I work here every day. Radha said that, अब राधा ने कहा मैं वहाँ पे रोज़ाना काम करती हूँ, तो राधा सेड, सेड तीनों में आया हुआ है, इनको जोड़ने के लिए आप that use करोगे, दैट भी तीनों में है। अब आई जो है वो राधा के अकॉर्डिंग जाएगा क्योंकि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, यहाँ पे हमारा सी है तो आई हमारा change into she, first form change into second, here change into there, तो हमारा ये राइट आंसर है। Ramesh said I went to school yesterday. Ramesh said that I change into Ramesh, Ramesh change into he, went जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म आपकी had third form means had gone, he had gone to school और yesterday change into the previous day. तो हमारा इसके अंदर हैड गोन भी राइट है, ही भी राइट है और the previous day भी है, ये हमारा राइट आंसर है। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आज की जो एक्सरसाइज है वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। Have a nice day, thank you very much.